सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम एवं हनुमान जी की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो हनुमान जयंती के दिन इन चौपाइयों का पाठ करने से सारे संकट समाप्त हो जाते हैं, घर में माँ लक्ष्मी का वास होता है और भूत प्रेत का भय नहीं सताता है। तो इस वर्ष हनुमान जयंती तेईस अप्रैल यानी कि मंगलवार के दिन है। हनुमान जयंती के दिन हनुमान जी की पूजा करने से सभी मनोकामना पूर्ण होती है। हनुमान जयंती के दिन व्रत रखने का भी विधान है। इसके साथ ही हनुमान जयंती के दिन कुछ विशेष चौपाइयों का पाठ करना चाहिए, इससे बजरंगबली प्रसन्न होते हैं और भक्तों की मन चाही मुरादें पूरी होती है। तो आइए उन चौपाइयों को बताते हैं। अगर आपको किसी तरह के पीड़ा है, रोग है, तो हनुमान जयंती के दिन इस चौपाई का पाठ 108 बार करें। ध्यान रखें कि चौपाई पढ़ने से पहले वहाँ के जगह को स्वच्छ कर लें और एक चौकी पर लाल वस्त्र बिछाकर उस पर बजरंग बली की प्रतिमा स्थापित करें। साथ ही वहाँ राम दरबार का प्रतिमा रहना आवश्यक होता है। बिना राम दरबार के हनुमान जी प्रसन्न नहीं होते हैं, इसलिए कि वो भक्त शिरोमणि है, वैसा भक्त राम का आज तक नहीं हुआ। तो आइए उस चौपाई को बताते हैं जिनके जाप से पीड़ा, रोग, दोष और भय दूर हो जाता है। नासै रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा। अगर कोई संकट में है और संकट से आपको मुक्ति नहीं मिल रही है तो इस चौपाई का पाठ करने से आपको हर परेशानी से सामना करने की शक्ति मिलेगी। संकट से हनुमान छुड़ावे, अमन क्रम बचन ध्यान जो लावे।
अगर आपकी कोई मनोकामना है, आपकी मनोकामना पूर्ण नहीं होती है तो हनुमान जयंती के दिन इस चौपाई का पाठ 108 बार करें, श्रद्धा और विश्वास के साथ। बिनु विश्वास भक्ति नहीं, जब तक आप विश्वास नहीं करेंगे तब तक हनुमान जी प्रसन्न नहीं होंगे और वो चौपाई फलदायी नहीं होगा। तो आपको किसी भी तरह की मनोकामना है तो मनोकामना पूर्ति के लिए इन चौपाई का पाठ करें और मनोरथ जो कोई लावे सोई अमित जीवन फल पावे। अगर आपको विद्या और धन से जुड़ी कोई समस्या है तो इस चौपाई का पाठ करने से विद्या और धन से जुड़ी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। प्रभु श्री राम का स्मरण करने से हर लक्ष्य की प्राप्ति होती है, हर लक्ष्य आसान हो जाता है। विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करिबे को आतुर। तो बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो।